नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। JDU में इन दिनों उथल पुथल की खबरें लगातार आ रही हैं और स्थिति है कि JDU में कई गुटबाजी, खेमेबाजी की बातें आम हो गई हैं और इन तमाम कयासबाजियों और खबरों की जो अलग-अलग बात की तरह की अफवाहें थी, इन सब के बीच अब दिल्ली से एक बड़ी खबर यह आई है कि JDU के दो बड़े नेता Nitish Kumar के सामने ही आपस में भिड़ गए। जी हाँ, JDU की एक बड़ी बैठक जब दिल्ली में चल रही थी तो उस दौरान जब खुद bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar और JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष Nitish Kumar उस बैठक का नेतृत्व कर रहे थे तो उस दौरान JDU के दो बड़े नेता आपस में भिड़ गए। उनके बीच में जोरदार बहसबाजी हुई और स्थिति इस कदर पहुंच गई कि Nitish Kumar को खुद बीच बचाव करने के लिए सामने आना पड़ा, दोनों नेताओं को समझाना पड़ा, दोनों नेताओं को यह कहना पड़ा कि आप दोनों यहाँ पर इस तरीके से बहसबाजी और एक दूसरे पर जो आप जुबानी प्रहार कर रहे हैं, इससे बेहतर है कि संगठन को बेहतर करने, JDU को सशक्त करने और JDU की बेहतरी के लिए काम करें, न कि इस तरीके की बहसबाजी करें। दरअसल सूत्रों का कहना है कि JDU की जो दिल्ली में बैठक आज चल रही थी, इस दौरान उत्तर प्रदेश के JDU अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश के JDU प्रभारी आपस में भिड़ गए। दरअसल हम आपको बताएं कि ये जो पूरा का पूरा मामला है, यह मामला तब हुआ जब Nitish Kumar अलग-अलग नेताओं से मुलाकात कर रहे थे। तो शनिवार को दिल्ली में मुख्यमंत्री Nitish Kumar के सामने ही दोनों JDU नेता आपस में भिड़ गए। कहा जा रहा है कि JDU की बैठक में यूपी JDU के नेताओं के बीच में आपस में जोरदार बहस हुई। सूत्रों के अनुसार यूपी प्रदेश अध्यक्ष सत्येंद्र पटेल और यूपी प्रभारी व bihar सरकार में मंत्री श्रवण कुमार आपस में उलझ गए। दोनों के बीच जिस समय उलझन शुरू हुई उस दौरान सीएम नीतीश भी वहीं मौजूद थे। बावजूद इसके दोनों नेताओं ने एक दूसरे पर जुबानी प्रहार किया। कहा जा रहा है कि बैठक में प्रदेश अध्यक्ष जो कि उत्तर प्रदेश के हैं सत्येंद्र पटेल, उन्होंने bihar सरकार में मंत्री और यूपी JDU के प्रभारी श्रवण कुमार की कार्यशैली पर सवाल उठाए। दोनों के बीच तनातनी को देखते हुए बीच बचाव के लिए खुद सीएम नीतीश को बीच में आना पड़ा। दोनों के बीच स्थिति तनावपूर्ण होता देख सीएम Nitish Kumar ने दोनों को समझाया कि मिलकर काम करें। उन्होंने दोनों नेताओं से कहा कि एकजुट होकर संगठन और पार्टी के लिए काम करें। हालांकि इस दौरान वहां मौजूद कई अन्य JDU नेता भी हतप्रभ रह गए। जब श्रवण कुमार और एक यूपी JDU के अध्यक्ष दोनों आपस में इस तरीके से भिड़ गए तो पहले से ही JDU में खेमेबाजी और गुटबंदी की जो खबरें चल रही थी और अलग-अलग तरीके से दावा किया जा रहा था कि JDU में भीतर खाने घमासान मचा हुआ है, इन सब के बीच एक दिन पहले ही lalansingh को JDU अध्यक्ष पद से हटाया गया है और इसके पीछे भी एक बड़ा कारण यह माना गया कि JDU में जो गुटबाजी बढ़ रही है उन सब के कारण ही Nitish Kumar ने अब JDU का नेतृत्व अपने हाथों में लिया है तो इन तमाम बातों के बीच अभी सीएम नीतीश के सामने ही उनके मंत्री और यूपी प्रदेश अध्यक्ष आपस में भिड़ गए, उन दोनों के बीच में जोरदार बहसबाजी हुई। तो इससे इन बातों को एक बार फिर से दम मिला है कि संभवतः JDU में सब कुछ ठीक नहीं है और सीएम नीतीश के सामने ही उनके मंत्री और उनके यूपी प्रदेश अध्यक्ष का इस तरीके से एक दूसरे के साथ आपस में भिड़ जाना, एक दूसरे से बहसबाजी को लेकर के जो अलग अलग किस्म की अब खबरें सामने आई हैं, यह कहीं न कहीं से इस बात के भी संकेत हैं कि JDU में लेकर के अलग अलग तरीके के जो नेता हैं उनके बीच में कुछ न कुछ तो तनातनी की स्थिति बन रही है। और यह तनातनी आज एक बार फिर से Nitish Kumar के सामने ही सार्वजनिक रूप से और तमाम अन्य नेताओं के बीच ही बीच पटल पर आ गई, जब दिल्ली में इस बैठक के दौरान श्रवण कुमार और यूपी JDU के अध्यक्ष सत्येंद्र पटेल दोनों के बीच में कहा गया कि दोनों आपस में भिड़ गए। हालांकि गनीमत यही रही कि Nitish Kumar ने दोनों को समझाया, दोनों को मिलकर बेहतर JDU की बेहतरी के लिए काम करने का उन्होंने सुझाव दिया है। लेकिन इन सबके बीच जैसा मैंने आपको बताया कि JDU में घमासान की जो खबरें चल रही हैं उन पर एक तरीके से यह भी एक पुष्टि है कि JDU में कई नेता एक दूसरे की आंखें नहीं सुहाते हैं।